और today's topic is CSF rhinorrhoea. CSF rhinorrhoea क्या होता है? It is a leakage of CSF through nose. ये लिखा हुआ है मैंने, it is a leakage of CSF through nose. देखो अब सीएसएफ हमारे ब्रेन को कवर कर रहा है, मेनिंजेस में है जिसने हमारा ब्रेन को और स्पाइनल कॉर्ड को प्रोटेक्ट कर रहा है, ठीक है। तो वो नोज़ में कैसे आ रहा है? कोई ना कोई डिफेक्ट आया है, बोनी डिफेक्ट है या कोई भी डिफेक्ट है, उसकी वजह से वो सीएसएफ जो है वो थ्रू नोज़ लीक हो रहा है, ठीक है। अब इसकी एटियोलॉजी, एटियोलॉजी मीन्स कॉजेज़, क्या कॉजेज़ हो सकती हैं, ठीक है। ये T I N I tiny C, ये मैंने निमोनिक लिखा हुआ है वैसे ही एक। अच्छा, टी फॉर ट्रोमा, कोई भी अगर ट्रोमा हुआ है लाइक ड्यूरिंग सर्जरी, कोई भी अगर पेशेंट की सर्जरी हुई है, क्योंकि CSF Rhinorrhoea में ना मोस्ट प्रोबेबली पेशेंट की हिस्ट्री में वो बताता है कि मेरी प्रीवियस कोई साइनस की सर्जरी हुई हुई है, मुझे पॉलिप्स थे uh, उसकी सर्जरी है, या कोई uh, जो है वो स्कल की बेस की सर्जरी हो ना, तो इन सर्जरीज़ की वजह से भी आपके पास मतलब ये ट्रॉमा है ना, तो CSF Rhinorrhoea हो सकता है, ठीक है। I for inflammation, अब इन्फ्लेमेशन किस चीज़ की हो रही है? इन्फ्लेमेशन हो रही है आपको साइनसिस की, ठीक है। अगर साइनस का कोई इन्फेक्शन हो गया, लाइक अगर साइनस में आपको म्यूकोसील हो गई है पेशेंट को, ठीक है, साइनस की म्यूकोसील है या ओस्टियोमाइलाइटिस है, ये सारी की सारी साइनसिस की कॉम्प्लिकेशंस हैं जो है, उस वजह से भी CSF Rhinorrhoea हो सकता है, ठीक है। एंड एन फॉर नियोप्लाज्म्स, कोई भी बिनाइन या कोई मेलिग्नेंट ट्यूमर है उसकी वजह से CSF Rhinorrhoea हो सकता है। I for idiopathic, कोई नॉन कोज ही नहीं होती, ठीक है। एंड सी फॉर कंजेनिटल, कोई कंजेनिटल इशू है, लाइक अगर पेशेंट को मेनिंगोसील है, ग्लायोमा है, ठीक है, मेनिंजोसील है, ग्लायोमा है, मेनिंजोएन्केफलोसील है, तो पेशेंट को या तो कोई ट्रोमा की हिस्ट्री होगी या इन्फ्लेमेशन है, कोई नियोप्लाज्म है, आइडियोपैथिक भी हो सकता है, देन कोई कंजेनिटल कॉज है, मेनिंजोसील है, मेनिंजोएन्केफलोसील है, या पेशेंट को ग्लायोमा है, ठीक है। अब ये बात होगी, अब हमें पता चल गया कि पेशेंट को कुछ हुआ है और इसको ये इनमें से कोई ना कोई एक चीज़ हमने रूल आउट की कि ये प्रॉब्लम है जिसकी वजह से उसको राइनोरिया हो रहा है। अब हमने ये देखना है कि हम उसकी राइनोरिया की साइड क्या है, क्या वो एंटीरियर क्रेनियल फोसा से आ रहा है, क्या वो मिडल क्रेनियल फोसा से आ रहा है, या कोई टेम्पोरल बोन की फ्रैक्चर हुआ हुआ है उसको, ठीक है। अगर एंटीरियर क्रेनियल फोसा में कोई मसला हो रहा है तो उसकी वजह से सबसे पहले वो कहाँ जाएगा? सबसे पहले CSF जाएगा क्रिब्रिफॉर्म प्लेट पे, ये उसका साइट है, क्रिब्रिफॉर्म प्लेट, क्रिब्रिफॉर्म प्लेट से एथमॉइडल एयर सेल्स में जाएगा, वहाँ से वो फ्रंटल साइनस में जाएगा और फ्रंटल साइनस के बाद वो नोज़ में आएगा, ठीक है। मिडल क्रेनियल फोसा में मसला तो वहाँ पे हमारे पास स्फीनॉइड साइनस होता है, तो वो वहाँ से पहले स्फीनॉइड साइनस में जाएगा एंड then वो नोज़ में आएगा, ठीक है। अगर वो टेम्पोरल बोन का फ्रैक्चर है सबसे पहले वो मिडल ईयर में जाएगा, ठीक है। मिडल ईयर के बाद वो Eustachian tube, E T for Eustachian tube, Eustachian tube के बाद वो नोज़ में आएगा। अगर वो देखो यूस्टेकियन ट्यूब के बाद नोज़ में आ रहा है, ठीक है, ये उसके साइड्स हैं। टेम्पोरल बोन के फ्रैक्चर के बाद वो मिडल ईयर में आ रहा है, ईयर इन्वॉल्व हो रहा है, जिसको कहते हैं CSF ओटोराइनोरिया, Rhinorrhoea means कि वो नोज़ से निकल रहा है, साथ हमने ऑटो लगा दिया, मतलब ईयर भी इन्वॉल्व है। C S F auto rhinorrhoea कब होता है? टेम्पोरल बोन का फ्रैक्चर हो अगर, ठीक हो गया। आगे आ जाता है कि अच्छा चलो सी एस एफ का राइनोरिया है, अब देखो हमने कैसे पता लगाना है कि ये सी एस एफ का ही राइनोरिया सी एस एफ ही है या नेज़ल कोई डिस्चार्ज है, ठीक है। सबसे पहली बात आती है रेजरवायर साइन। रेजरवायर साइन होता है जैसे सपोज पेशेंट सुबह उठा है, उसने अपना सर बेंड किया है, क्योंकि जब लेटे होते हैं तो सी एस एफ सारा का सारा साइनसिस में अक्यूमुलेट हो जाता है, तो जैसे ही पेशेंट उठेगा अपने हेड को बेंड करेगा, वो एकदम गश ऑफ ड्रॉप्स सारे बाहर की तरफ आते हैं, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं रेजरवायर साइन। और ये रेजरवायर साइन उनमें होता है जिनमें सी एस एफ राइनोरिया हो, नेज़ल सिक्रेशन ना हो, ठीक है, ठीक है। अब एक तो गशेज ऑफ वो आ रहा है जिसको आप स्निफ बैक भी नहीं कर सकते। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि जब सी एस एफ की वो जो गशेज ऑफ ड्रॉप्स बाहर आ रहे हैं, you can not sniff back them, sniff back नहीं कर सकते। जबकि जो नेज़ल डिस्चार्ज है वो थोड़ा म्यूकॉइड होता है, उसको आप गश बैक कर सकते हो। सेकंड पॉइंट जिसकी वजह से आप इसको डिफ्रेंशिएट, नहीं, सेकंड बात इसको नेज़ल डिस्चार्ज से आपने डिफ्रेंशिएट करना है। वही बात है कि आपने पेशेंट को देख लेना है कि वो आ, वो उसको स्निफ बैक कर पा रहा है या नहीं, वाटरी है या म्यूकॉइड है, ठीक है। और जो मोस्टली जो सी एस एफ होता है वो तो वाटरी होता है ना, तो हम वो जो कोई हैंडकरचीफ लें वो हैंडकरचीफ को स्टिफ नहीं करता। जबकि जो नेज़ल है, ठीक है, नेज़ल डिस्चार्ज है वो थोड़ा म्यूकॉइड है, तो वो क्या करेगा कि आपका जो हैंडकरचीफ जिससे वो पेशेंट साफ़ कर रहा है वो हैंडकरचीफ थोड़ा स्टिफ हो जाएगा, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपने देख लेना है। थर्ड, आप नेज़ल एंडोस्कोपी करके देख लो, ठीक है, ऑटोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर लो। एंड पे जाता है double target test. Double target test ये होता है कि सपोज आपने जो सी एस एफ उसका आ रहा है ना, उस सी एस एफ को आपने क्या करना है, फिल्टर पेपर के ऊपर रखना है, ठीक है। सी एस एफ को फिल्टर पेपर पर क्यूमुलेट करोगे, अगर उसमें ब्लड भी हुआ तो सेंट्रल आपके पास एक रेड स्पॉट आएगा, उसके अराउंड आपके पास लाइटर कलर आएगा, इसको हम कहते हैं डबल टारगेट साइन, ठीक है। इसके बाद इस तरह हमने डायग्नोज कर लिया, इसको रिजर्वर साइन देख लेंगे, हम उसके ऑटोस्कोपिक एग्जामिनेशन कर लेंगे, नेजल एंडोस्कोपी कर लेंगे, नेजल डिस्चार्ज से उसको डिफ्रेंशिएट कर लेंगे और डबल टारगेट टेस्ट देख लेंगे। अच्छा, इसके बाद आ जाता है कि हमने कौन कौन से लैब्स करवानी है जिससे हमें पता चले। देखो हमने एक्सट्रीम लेवल पे जाके जो है वो सारी डायग्नोसिस करनी है कि हम इसको, क्योंकि फिर उसी के अकॉर्डिंग तो हमने इसको ट्रीट करना है ना, तो हमने अपनी तरफ से बेस्ट देखना है कि इसको वाकई सी एस एफ राइनोरिया है या नेज़ल डिस्चार्ज है, ठीक है। हमने डायग्नोज कर लिया, इसको हमने कौन कौन से लैब्स करवाने हैं जिससे हमें कंफर्म हो जाए कि इसको सी एस एफ राइनोरिया ही है। सी एस एफ के अंदर एक प्रोटीन होती है बीटा टू ट्रांसफेरिन प्रोटीन, और ये नेज़ल डिस्चार्जेस में नहीं होती है, ठीक है। अगर हमें ये वाली प्रोटीन उस टेस्ट में मिल गई है कि जो सिक्रीशन है उसमें बीटा टू ट्रांसफेरिन है, तो ये एक बहुत ही सेंसिटिव और एक बहुत ही स्पेसिफिक टेस्ट है जिससे हमें पता चल जाता है कि ये सी एस एफ ही है, ठीक है। Second is beta trace protein, ये भी सी एस एफ में होती है। अगर ये दोनों अगर पॉजिटिव आ जाएँ, ये जो रिजल्ट्स हैं, पक्का हो जाता है कि ये इसको सी एस एफ राइनोरिया है। Then glucose की ऑक्सीडेशन, पर ऑक्सीडेशन जो बायोकेमिकल टेस्टिंग होती है हम ये भी कर लेते हैं, बट ये इतनी वैल्यूएबल नहीं है, ठीक है। ये हो गया। इसके बाद आपके पास आ जाता है कि आपने साइट लोकलाइज कैसे करनी है, कैसे पता चलेगा कि आ, मतलब इन्वेस्टिगेशंस कर लो, हमने इन्वेस्टिगेशंस ही करानी है। हम पेशेंट का सीटी स्कैन करवाएंगे, हमें पता चल गया कि इस बंदे को CSF Rhinorrhea है। अब असल में डिफेक्ट किस पॉइंट पे जाके आ रहा है वो कैसे पता चलेगा? वो डेफिनेटली हमें सीटी स्कैन से पता चलेगा। सीटी स्कैन हमने कोरोनल भी करवाना है, देखो कोरोनल व्यू भी देखना है आपने सीटी स्कैन का, कोरोनल और एक्सियल कट्स दोनों करवाने हैं, ठीक है। अगर एक्सियल कट जब आप उसको मतलब एक्सियल व्यू देखोगे उसमें आपको पता चल सकता है कि इसमें फ्रंटल में मसला है या स्फीनॉइड में मसला है। Then आपने इसकी एमआरआई करवानी है। एमआरआई एमआरआई से आपको क्या पता चले, एमआरआई सिर्फ उस टाइम होगी जब सीएसएफ जो लीकेज है ना वो एक्टिव है, मतलब जिस टाइम आपने एमआरआई कराया पेशेंट का CSF Rhinorrhea हो रहा है, ठीक है। तीसरी चीज़ आपके पास आ जाती है कि आपने फ्लोरेसेंट डाई करवानी है। इसमें ये होता है कि आपने ना फ्लोरेसेंट डाई को ten M L C S F में डाल के डाइल्यूट करना है। ये देखो आपने क्या करना है, पॉइंट टू फाइव से point five M L fluorescent dye लेनी है, उसको डाइल्यूट करना है ten M L of C S F, ठीक है। आप उसको ten M L C S F में डाइल्यूट करोगे, फिर आपने उसको पेशेंट को इंजेक्ट कर देना है, ठीक है ना। अब देखो हमें हम ये कह रहे हैं ना कि सीएसएफ या तो फ्रंटल साइनस से आ रहा है या एथमॉइड है या स्फीनस है या आ, मतलब स्फीनॉइड है या उसका टेम्पोरल बोन का फ्रैक्चर है, यही बात थी। अब हमें हमने जब डाई डाली है ना तो डाई डालने के बाद हमने अब देखना है कि उसका CSF Rhinorrhea कहाँ से हो रहा है। अगर फ्रंटल और एथमॉइड के लिए हम देखेंगे मिडल मीएटस, ठीक है। ये देखो कहाँ है ये आ, हाँ हमने ऑल्फैक्टरी क्लेफ्ट देखना है, क्रिब्रिफॉर्म प्लेट देखनी है, उसको देखना है कि क्या वो डाई वहाँ से आ रही है, ठीक है। नॉर्मली अगर इंजेक्ट किया तो डाई हमें नोज़ में तो नहीं मिलनी चाहिए ना, लेकिन अगर वो क्रिब्रिफॉर्म प्लेट पे मिल रही है that means के कोई क्रिब्रिफॉर्म प्लेट का मसला है। अगर वो मिडल मीएटस पे मिल रही है, क्योंकि मिडल मीएटस पे फ्रंटल और एथमॉइड के क्या होते हैं, ओस्टिया होते हैं ना, वहाँ मिल रही है तो इनमें मसला है। या स्फीनोइड स्फीनो एथमॉइडल रिसेस हमने चेक करनी है, ठीक हो गया। तो ये साइनसिस के लिए हम ये चीज़ें चेक कर लेंगे। Then अगर टेम्पोरल बोन का फ्रैक्चर तो नहीं है उसको, तो उसके लिए हमने टोरस ट्यूबेरियस चेक करना होता है, ठीक है, लीजन को देखने के लिए। अगर टेम्पोरल बोन का फ्रैक्चर है तो टोरस ट्यूबेरियस, ठीक हो गया। अभी तक हमने क्या क्या देख लिया, उसका सी एन एस, उसका हमने सी टी स्कैन करवाना है, एम आर आई करवाना है और फ्लोरेसेंस डाई करवानी है। फिर एक और चीज़ आ जाती है, वो है सी टी सिस्टर्नोग्राम। क्या चीज़ है सी टी सिस्टर्नोग्राम? इसमें हमने पेशेंट को पहले इंजेक्ट करना है सीटी स्कैन करने से पहले आयोहेक्सोल, आयोहेक्सोल हमने पेशेंट को दे देना है, then CT scan करना होता है, ठीक है। तो सीटी स्कैन हमने पहले हाई रेजोल्यूशन सीटी स्कैन कराया, एमआरआई करवाया, फिर हमने पेशेंट का फ्लोरेसेंस डाई करवाया, फिर हमने उसका सीटी सिस्टर्नोग्राम करवा लिया। इनसे हमें पता चल गया, सपोज हमें पता चल गया कि उसके फ्रंटल साइनस से मसला था, ठीक है, लोकलाइज हो गया। अब हमने ट्रीट करना है पेशेंट को। ट्रीट करने के लिए सबसे पहले ना ये शुरू में नहीं उसकी कोई सर्जरी कर देनी, सबसे पहले हम उसको थोड़ा सा कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट बताएंगे। हमने कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट में कहना है कि पेशेंट बेड रेस्ट करे, ठीक है। बेड रेस्ट भी इस तरह से करना है कि सर थोड़ा ऊंचा रखना है, elevation of the head of the bed, ठीक है, उसको ऊंचा रखना है पेशेंट ने।
फिर ना उसको हमने स्टूल सॉफ्टनर्स देने हैं। स्टूल सॉफ्टनर्स इसलिए देने हैं कि देखो अब ऑलरेडी CSF Rhinorrhea है तो अगर उसके बहुत ज़्यादा स्ट्रेनिंग करनी पड़े उसे, ठीक है, ड्यूरिंग डेफिकेशन, या देखो अगर उसको स्नीजिंग या कफिंग करनी पड़े तो इनसे वो CSF Rhinorrhea मज़ीद भरेगा, ऐसे ही है। तो हम उसको स्टूल सॉफ्टनर्स देंगे। फिर हम उससे उसको हमने थोड़ा प्रिकॉशनरी मेजर्स बतानी है कि आपने नोज़ ब्लोइंग नहीं करनी है, आपने स्नीजिंग नहीं करनी है, मतलब अवॉइड करना है इन चीज़ों को, स्ट्रेनिंग को अवॉइड करना है, ठीक है। एंड then ये चीज़ें हो जाएंगी। फिर आपने ना उसको देखो अब CSF Rhinorrhea हो रहा है तो CSF में आपके पास कोई इन्फेक्शन भी हो सकता है, तो प्रोफिलैक्टिकली आपने ना उसको एंटीबायोटिक्स भी दे देनी है पेशेंट को, साथ में ना एसिटाजोलामाइड भी देना है। प्रोफिलैक्टिक एंटीबायोटिक्स भी दोगे, एसिटाजोलामाइड्स भी दोगे कि CSF की प्रोडक्शन ही कम हो, ठीक हो गया। अब आपने सर्जरी करनी है, कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट तो कर लिया। सर्जरी में ना आपके पास तीन किस्म की अप्रोचेज होती हैं। एक इंट्राक्रेनियल अप्रोच के थ्रू आप करोगे, सर्जिकल रिपेयर करनी है ना, इंट्रा इंट्राक्रेनियल अप्रोच है, फिर आपके पास एक एक्स्ट्रा ड्यूरल अप्रोच है, एंड then आपके पास ट्रांसनेजल एंडोस्कोपिक अप्रोच होती है, ठीक है ना। अब जो एक्स्ट्रा ड्यूरल अप्रोच है ना, उसमें यह है कि अगर आपको एथमॉइड साइनस के पास जाना है तो एक्सटर्नल एथमॉइडेक्टमी करोगे आप, ठीक है। स्फीनॉइड पे जाना तो ट्रांससेप्टल स्फीनॉइड अप्रोच हो सकती है। अगर फ्रंटल साइनस पे जाना है तो आपके पास ओस्टियोप्लास्टिक फ्लैप अप्रोच होती है, ठीक है ना। अब ट्रांसनेजल में आपने एंडोस्कोपिक अप्रोच करनी है, ओके। आपने तीनों में से कोई ना कोई एक अप्रोच चूज़ कर ली, आप पहुंच गए उस एरिया पे। क्या कौन से अप्रोच है, इंट्राक्रेनियल है, एक्स्ट्रा ड्यूरल है, या आपके पास ट्रांसनेजल है, ठीक है। अब आपके पास प्रिंसिपल्स क्या हैं रिपेयर के। सबसे पहले आपने साइट ऑफ बोन डिफेक्ट को देख लिया, इनमें से कोई भी साइट हो सकती है, ठीक है ना। जब आपको साइट मिल गई है ना, फिर आपने उस जिस साइट पे डिफेक्ट था ना उसको, उस पर हमने ग्राफ्ट लगाना है, उस एरिया को हमने प्रिपेयर करना है फॉर ग्राफ्ट। अब आपने जो ग्राफ्ट लगाना है ना वो एक्स्ट्रा ड्यूरल लगाना है। मैं आपको यहाँ से दिखाती हूँ, ये बोन का डिफेक्ट आ रहा है, ठीक है, ये ड्यूरा मैटर था। अब उस ड्यूरा मैटर के बाहर की तरफ एक्स्ट्रा ड्यूरल आपने ग्राफ्ट प्लेस करना है, ठीक है। अब ग्राफ्ट जो आपने लेना है ना कि वो ग्राफ्ट आ, कोई भी आ, क्या हो सकता है, फेशिया, ठीक है। ग्राफ्ट क्या है, फेशिया है, वो फेशिया आपने ले लिया। फेशिया आप कहाँ से ले सकते हो, थाई से ले सकते हो, है ना, फेशिया ले लिया। लेकिन अब देखो ये जो बोन में डिफेक्ट आया है, अगर ये लार्जर देन टू सेंटीमीटर है, फिर आपने कार्टिलेज लेना होता है। कार्टिलेज आप नेजल सेप्टम से ले सकते हो, ये जो लोब्यूल होता है ईयर का लोब्यूल, यहाँ से ले सकते हो, ठीक है ना। अब आपने जब ये लगा दिया बोन डिफेक्ट को, ग्राफ्ट लगा दिया, अब ग्राफ्ट के बाद आपने यहाँ पे ये म्यूकोजा प्लेस कर दिया। अब इस एरिया को स्ट्रेंथन करने के लिए आपने सर्जी सेल और जेल फोम ये बाहर की तरफ लगा देना है। सर्जी सेल है, ठीक है, और एक जेल फोम है, और इनके बाहर आपने हाई एंटीबायोटिक एक नेज़ल पैक लगा देना है।
ग्राफ्ट लगाया, अगर मोर देन टू सेंटीमीटर भरा है तो यहाँ पे क्या लगाओगे आप? कार्टिलेज, अगर टू सेंटीमीटर से कम है तो फेशिया, ठीक है। उसके बाद मिकोजा, मिकोजा के बाहर आपने सर्जी सेल और जेल फोम लगाना है और उसके बाद आपने हाई जो एंटीबायोटिक ना नेजल पैक लगा देना है, ठीक हो गया ना। अच्छा, उसके बाद अगर आपने सब कुछ कर दिया, उसके बाद आपने उसका सी एस एफ प्रेशर देखा, अगर ज़्यादा है तो आपने उसको सी एस एफ को ड्रेन करना है लंबर एरिया से, ठीक है। और उसके बाद आपने उस पेशेंट को एंटीबायोटिक्स देनी है, उसको कहना चलो जी आप आप ठीक हो, अपने घर जाओ, ठीक हो गया। तो लंबर ड्रेन करना है अगर C S F pressure high है और एंटीबायोटिक्स, ठीक हो गया। तो ये सारा का सारा हो गया CSF Rhinorrhea और उसकी ट्रीटमेंट।